Hi friends, welcome to my channel PC classes. मैं हूं Prashant Chakraborty और आज मैं आपके सामने Class 10 का चैप्टर 2 अम्ल क्षारक एवं लवण का वीडियो लाया हूं। आप इसे देखिए शुरू से अंत तक। आई होप को आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगी। आइए इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। देखिए अम्ल क्षारक लवण, सबसे पहले आता है अम्ल क्षारक लवण में एसिड। एसिड शब्द लैटिन भाषा से लिया गया है जिसका अर्थ है खट्टा, सौर। ये स्वाद में खट्टे होते हैं। ये नीले लिटमस को लाल में बदल देते हैं और ये जलीय विलयन में H प्लस आयन देते हैं। क्या क्या बताया मैंने कि एसिड मतलब खट्टा, और ये आगे पीएच स्केल आएंगे उसमें बताएंगे हम कि नीले लिटमस को लाल में बदल देते हैं, यानी नीला लिटमस को ये लाल में कन्वर्ट कर देंगे। और जब ये जल के साथ घुलते हैं तो H plus, H plus, H stand for hydrogen, है ना, ये हाइड्रोजन प्लस यानी हाइड्रोजन आयन, प्लस मतलब आयन, आयन को रिलीज कर देते हैं, निकाल देते हैं अपने में से, ठीक है। ठीक, एसिड का डेफिनेशन हो गया। अब एग्जाम्पल देखिए, एसिड में भी एक था प्रबल अम्ल, एक दुर्बल अम्ल। प्रबल अम्ल बोलते हैं, स्ट्रॉन्ग एसिड बोलते हैं, और दुर्बल एसिड में सिंपल सा लैंग्वेज अगर बात करूँ तो प्रबल यानी स्ट्रॉन्ग होता है कि वैसे एसिड जिसका जो जो है, आ, मतलब मैन मेड होगा वो प्रबल होगा, और जो आर्टिफिशियल होगा वो दुर्बल होगा। मतलब जो भगवान के द्वारा नेचुरल बनाया हुआ होगा वो दुर्बल। प्रबल मतलब स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग मनुष्य ही बनाता है, यानी लेबोरेटरी में जो मेड होता है, मैन मेड जो होता है वो प्रबल होता है। जैसे H C L hydrochloric acid, H two S four है ना, एच टू एस फोर जिसको बोलते हैं सल्फ्यूरिक एसिड, और H N O three nitric acid, ये प्रबल अम्ल है, इसको मानव बनाया है, ये हानि करता है। दुर्बल अम्ल जैसे C H three C double O H, lactic अम्ल यानी लैक्टिक एसिड, ऑक्सैलिक एसिड, है ना, लैक्टिक लैक्टिक अम्ल दूध में पाया जाता है, ऑक्सैलिक टमाटर पाया जाता है, तो ये हानि नहीं करता है। अगर इसको हम खा भी लेंगे तो हमें कोई दिक्कत नहीं होगी, यानी ये मैन मेड नहीं है, ये बाई नेचुरल है। तो याद रखना प्रबल अम्ल, आगे हालांकि इसका डेफिनेशन ये नहीं है, लेकिन मैं आपको एक समझाने के लिए बता दिया कि आप जब कभी डिफ, डिफरेंस निकालने के देगा तो आप इसको देख के ही आप निकाल सकते हो। देखिए सांद्र अम्ल, जिसमें अम्ल अधिक मात्रा में होता है जबकि जल अल्प मात्रा में होगा, उसको सांद्र बोलते हैं, ठीक है। क्या बोला मैंने फिर से सुनिए कि जिसमें पानी यानी जिसमें अम्ल अधिक होगा और जल जो है वो कम होगा उसको बोलते हैं सांद्र अम्ल, जिसको आप याद रख सकते हैं, इसको सांद्र अम्ल बोलते हैं। उसके बाद आता देखिए, एक आता है तनु अम्ल। अब तनु अम्ल क्या है कि जिसमें इसका जस्ट ऑपोजिट, जिसमें अल्प मात्रा में अम्ल और जल अधिक हो, उसको बोलते हैं हम लोग तनु। ये डिफरेंस आप लोग याद रखिएगा। आगे देखिए क्षारक यानी बेस। अम्ल स्वाद में खट्टा था तो ये स्वाद में कड़वे होंगे। ये वो नीले को लाल करते थे, ये लाल को नीले करेंगे, यानी ये लाल लिटमस को नीले कर देते हैं। और वो अम्ल जो है जल के साथ घूमने पर H प्लस यानी हाइड्रोजन आयन देते थे, ये O H minus, O H मतलब हाइड्रोक्साइड है ना, ये O H माइनस आयन देंगे, कौन, क्षारक। और उसी तरह इसमें भी प्रबल क्षारक और दुर्बल क्षारक है, जैसे N A O H, K O H, C O H का होल टू, ये सब प्रबल क्षारक। दुर्बल क्षारक N H four O H, ये दुर्बल क्षारक। अब क्षारक, क्षार क्या है, एल्कली। जल में घुलनशील क्षारक को क्षार कहते हैं। सबसे पहली बात आता है कि जल में घुलनशील क्षारक को हम लोग क्या कहेंगे, क्षार कहेंगे। फिर से एक बार सुन लीजिए, जल में घुलनशील, जल में घुलनशील क्षारक को क्षार कहते हैं। लेकिन एक बात याद रखिएगा कि सभी क्षारक जल में घुलनशील नहीं होते हैं, ठीक है, सभी क्षारक जल में घुलनशील नहीं होते हैं। जल में घुलनशील जो क्षारक होंगे उनको क्षार कहेंगे, जो घुलेगा वो क्षार है, ठीक है, और जो नहीं घुलेगा मतलब घुलता ही नहीं है, सभी क्षारक तो जल में घुलेगा ही नहीं, जो घुल जाएगा उसको क्षार बोलेंगे। यानी इनका स्पर्श जो है साबुन की तरह होगा, इनको जब टच करेंगे तो साबुन की तरह लगेगा और स्वाद में कड़वा होगा, और प्रकृति में यह संक्षारक होती है, ठीक है, इसीलिए इसे, इन्हें कभी भी छूना या चखना नहीं चाहिए क्योंकि ये हानिकारक होते हैं। ये क्षार हो गया। लवण, सॉल्ट, लवण अम्ल और क्षारक की परस्पर अभिक्रिया से लवण को प्राप्त किया जाता है, ठीक है। उदाहरण के लिए NaCl जो हम लोग खाते हैं, साधारण नमक, सोडियम क्लोराइड, KCl, पोटेशियम क्लोराइड, है ना, KCl। तो अब देखिए सूचक क्या है, इंडिकेटर। सूचक किसी दिए गए विलयन में, विलयन मतलब घोल, किसी दिए गए घोल में या विलयन में अम्ल क्षारक की उपस्थिति दर्शाते हैं। इनका रंग या गंध अम्लीय या क्षार के माध्यम में बदला जाता है। सूचक के प्रकार यानी टाइप्स ऑफ इंडिकेटर। वैसे तो संसूचक बहुत प्रकार के होते हैं, पर इनके सामान्य इस प्रकार हैं। पहला आता है प्राकृतिक संसूचक यानी नेचुरल इंडिकेटर। वे सूचक जो प्राकृतिक स्रोतों के प्राप्त होते हैं प्राकृतिक सूचक कहलाते हैं, जैसे हुए लिटमस, हल्दी, लाल पत्ता गोभी, ये सब। और भी आता है बहुत सारी चीज़ें, जैसे हो गया हाइड्रेंजिया, पेटूनिया, जेरानियम, ये सब जो है ये प्राकृतिक सूचक है।
सबसे पहले एक बात और बता दूँ कि लिटमस जो है विलियन रंग, लिटमस विलियन जो है बैंगनी रंग का एक रंजक होता है, जो लिचेन पौधा से निकाला जाता है और लिचेन पौधा जो है थेलोफाइटा समूह का ग्रुप से निकलता है। और इसी लिटमस का प्रयोग हम लोग करते हैं सूचक की तरह। सूचक मतलब चेक करना, अम्ल है या फिर क्षारक है, है ना। लिटमस विलियन जब ना तो अम्लीय होगा और ना ही क्षारकीय होगा, तब यह बैंगनी रंग का होता है, है ना। अम्ल जब अम्ल भी नहीं होगा, क्षार भी नहीं होगा, तब तो बैंगनी रंग का होगा, मतलब अपना पहले का रूप में, यानी लिटमस बैंगनी रंग का ही होता है। बहुत सारे प्राकृतिक पदार्थ जैसे अभी मैंने बताया, लाल पत्ता गोभी, हल्दी, हाइड्रोजनिया, पेटूनिया, जेरानियम और भी कई फूल हैं जिनकी रंगीन पंखुड़ियाँ किसी विलयन में अम्ल एवं क्षारक की उपस्थिति को सूचित करते हैं। इन्हें अम्ल क्षारक सूचक या कभी-कभी केवल सूचक ही कह देते हैं, ठीक है। लिटमस मैंने अभी इसके बारे में बता दिया, लिटमस बैंगनी रंग का, ये तो मैंने बता ही दिया। लिटमस पत्र ये भी मैंने बताया अभी कि अम्ल नीले को लाल करता है और क्षार लाल को नीला करता है, ठीक है। हल्दी देखिए, हल्दी टर्मरिक, हल्दी क्या है, कहा जाता है क्या कि आ, हल्दी जो है, यानी हल्दी से बहुत सारा काम होता है, आप जानते भी हैं। तो हम लोग इसमें एक हल्दी का एक काम और देखते हैं कि हल्दी जो है एक सूचक है, एक हल्दी एक सूचक है। आ, क्या आपने कभी ध्यान दिया है कि सफ़ेद कपड़े पर लगे सब्जी के दाग पर जब हम लोग साबुन रगड़ते हैं, साबुन यानी साबुन तो क्षारकीय प्रकृति का होता है, है ना। साबुन जब रगड़ते हैं तो उस पर उस पर जो सब्जी का दाग है वो उसका रंग चेंज होता है और वो भूरा लाल हो जाता है, है ना। और लेकिन कपड़े को अधिक जब हम लोग जल से धोते हैं तो उसके बाद क्या होता है, वो पीले रंग का भी हो जाता है, ये भी देखे हैं। तो वही चीज़ इसमें लिखा है कि हल्दी का काम जो है एक सूचक की तरह होता है, नेचुरल सूचक की तरह, ठीक है। अब देखिए संश्लेषित सूचक क्या है, सिंथेटिक इंडिकेटर। ये वही सूचक है जो प्राकृतिक नहीं होती, अपितु ये रासायनिक पदार्थों द्वारा बनाए गए होते हैं, जैसे मेथिल ऑरेंज एवं फिनोल्फथेलिन इत्यादि। इनका उपयोग अम्ल एवं क्षारक की जांच के लिए होता है, ठीक है। क्या बताया मैंने फिर सुनिए, अम्ल एवं क्षार की जांच के लिए आ, आ, एक और सिंथेटिक सूचक यूज़ किया जाता है जिसका नाम है मेथिल ऑरेंज, एवं एक होता है फिनोल्फथेलिन सूचक, इसका भी यूज़ किया जाता है। ये हम लोग प्राकृतिक नहीं होते हैं, ये रासायनिक पदार्थों द्वारा बनाए जाते हैं। प्राकृतिक कौन सा होता है मैंने बता दिया आपको, प्राकृतिक में जैसे लाल पत्ता गोभी, हल्दी, हाइड्रोजनिया, जेरानियम, पेटूनिया, ये होता हम लोग का प्राकृतिक। अब देखिए गंध सूचक क्या है, ऑलफैक्ट्री इंडिकेटर। कहा है कि <clears throat> रंग में परिवर्तन के द्वारा सूचक हमें बताते हैं कि कोई पदार्थ अम्ल है या फिर क्षारक। जब तक रंग में परिवर्तन नहीं होगा तब तक ये हमें पता नहीं पाएगा। लेकिन कुछ पदार्थ ऐसे भी होते हैं जिनकी गंध जो है अम्लीय या क्षारीय के माध्यम में बदल जाती है, इन्हें गंध या सूचक ऑलफैक्ट्री कहते हैं। ठीक है, जैसे हो गया वेनिला लिखा है, देखिए वेनिला, प्याज एवं लौंग के तेल, ये गंध सूचक की तरह उपयोग किया जा सकता है। आगे देखिए क्या लिखा है, सार्वत्रिक सूचक यूनिवर्सल इंडिकेटर। सार्वत्रिक सूचक अनेक सूचकों का मिश्रण होता है। सार्वत्रिक अनेक सूचकों का ये क्या होता है, मिश्रण होता है। और जैसे हो गया लिटमस, मेथिल ऑरेंज, फिनोल, फथलिन आदि जैसे सूचकों के उपयोग से किसी विलयन के केवल अम्लीय या क्षारकीय प्रकृति का पता लगाया जा सकता है, परंतु इस, इस सार्वत्रिक सूचक के प्रयोग से अम्ल या क्षारक की प्रकृति के साथ साथ उनकी प्रबलता की माप भी बताता है कि वो कितना ज़्यादा प्रबल है, कितना ज़्यादा वो मतलब अपने पास ताकत रखता है। अब देखिए पॉप टेस्ट क्या है। पॉप एक साउंड है, है ना, गैस की साउंड। हाइड्रोजन गैस से निहित परखनली के पास जब एक जलती मोमबत्ती लाई जाती है तो पॉप की ध्वनि उत्पन्न होती है। तो इस टेस्ट को हाइड्रोजन की उपस्थिति दर्शाने के लिए प्रयोग करते हैं कि उससे कौन सा गैस निकलती है। यानी सिंपल याद रखिए, पॉप टेस्ट हाइड्रोजन की उपस्थिति दर्शाने के लिए ही करते हैं। धातु कार्बोनेट तथा धातु बाइकार्बोनेट की अभिक्रिया जब अम्ल के साथ करते हैं या फिर क्षार के साथ करते हैं तो हमें क्या क्या चीज़ मिलती है वो भी हम लोग देखते हैं। आइए देखें, ये लिखा हुआ है कि अम्ल को जब धातु कार्बोनेट के साथ रिएक्शन कराएंगे, अम्ल यानी एच सी एल, धातु कार्बोनेट में N A two C O three, तो देखिए लवण और जल मिला, यानी कोई अभिक्रिया नहीं हुआ। फिर अम्ल धातु कर इस तरह करके यहाँ पर जांच दिया गया, आप देख सकते हैं यहाँ पर। फिर देखिए अम्ल एवं क्षारक की परस्पर अभिक्रिया करने से क्या होता है, जब अम्ल और क्षारक को हम लोग मिला देंगे या फिर क्षारक या अम्ल को भी अगर अगर आप मिला दीजिएगा तो लवण और जल ही मिलेगा आपका। ठीक है, तो क्या मिलेगा, लवण ही जल ही, लवण और जल भी मिलेगा। एक और चीज़ में लवण जल मिलेगा सेम टू सेम, जब धातु के ऑक्साइड को अम्ल के साथ मिला देंगे तब भी हम लोग का जो है लवण और जल ही मिलेगा। ठीक, तो इसको हम बोलते हैं उदासीनीकरण अभिक्रिया, है ना, उदासीनीकरण अभिक्रिया इसको बोलते हैं हम लोग सिंपल सा, कि जब अम्ल द्वारा या फिर यूँ समझ लीजिए कि अम्ल एवं क्षारक की अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप लवण तथा जल प्राप्त होते हैं, इसे उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। जब अम्ल द्वारा क्षारक का प्रेक्षित प्रभाव तथा क्षारक द्वारा अम्ल का प्रभाव समाप्त हो जाता है और परिणामस्वरूप लवण और जल प्राप्त होते हैं तो उदासीनीकरण अभिक्रिया होती है। यानी जो हम बताऊँ उसको लिखिए सिंपल सा कि अम्ल एवं क्षारक की अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप लवण तथा जल प्राप्त होते हैं, इसे उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। एग्जाम्पल यहाँ लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं कि सोडियम हाइड्रोक्साइड को एच सी एल यानी हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्शन कराएं तो क्या मिला, एन ए सी एल मिला और एच टू ओ बाहर हो गया, मतलब जल बाहर हो गया। यहाँ पर एन ए ओ एच एक क्षार है, एच सी एल एक एसिड है, रिएक्शन कराया मैंने तो N A C L, N A C L एक नमक है, मतलब ये हम लोग का क्या हो गया, ये हम लोग का लवण हो गया और एच टू ओ जल हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है कि, कि प्रबल दुर्बल, दुर्बल पल, प्रबल, प्रबल अप्रबल का रिएक्शन कराएंगे तो क्या होगा, यहाँ पर लिखा देख सकते हैं आप। अब क्या अम्लों के साथ धात्विक ऑक्साइड की प्रक्रिया कराते हैं तो हमें क्या मिलती है, तो धात्विक ऑक्साइड में बताया कि धात्विक ऑक्साइड को भी अगर अम्ल के साथ करा देंगे तब भी हमें लवण और जल ही मिलेगी, यहाँ देख सकते हैं आप लिखा हुआ साफ साफ, ठीक है। तो यहाँ और देखिए यहाँ सी ए ओ यानी कैल्शियम ऑक्साइड को एच सी एल मतलब हो गया आपका हाइड्रोक्लोरिक एसिड को जब रिएक्शन कराएं आपस में तो C A C L two calcium chloride मिला और साथ में कैल्शियम क्लोराइड का मतलब ये यहाँ पर रॉन्ग लिखा है, यहाँ पर एच टू ओ होगा, ये गलत लिखा हुआ है, यहाँ पर एच टू ओ हो गया मतलब जल होगा। तो इस तरह का रिएक्शन हमें प्राप्त होती है। तो I hope so कि आपको यहाँ तक वीडियो समझ में आया होगा। समझ में आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों में से, और अगर आप नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको और भी नए नए वीडियो मिल सके। आप।